चलि दोस्तो आज की वीडियों हम बात करेंगे रिशरी कपूर साब की कुछ और बड़ी फिल्मों के बारे में चलि दोस्तो वीडियों को शुरू करते हैं बात करते हैं सबसे पहली फिल्म की दो फिल्म का नाम था दरार यह मुवी साल 1996 माई थिया फिल्म इसमें रिशी कपूर के साथ अर्वास खान भी एहम केदार में थे इस फिल्म का वज़र तीन कडोर रुपे था इसने बॉक्स ओफिस इंडिया पर डेल कडोर रुपे कमाई थे वही पूरे वल्ड में इस मुवी ने दो कडोर का कलेक्शन गया था और फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक फ्लॉप करार दी गई थी अगली फिल्म आई थी साल 1997 में फिल्म का नाम था कौन सच्चा कौन जूटा ये मुवी साल 1997 में आई थे फिल्म इसमें रिशी कपूर के साथ सिरी देभी एहम केदार में थी इस फिल्म का वजट तीन कलोर से चार कलोर रुपे के वजट मनी थी फिल्म इसने बॉक्स ओफिस इंडिया पर एक कलोर रुपे कमाई थी वहीं पूरे बल्ड में देड कलोर का कलेक्शन गया था और फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक डिशाष्टर साभी होई थी अगले फिलिम आई थी साल 1999 में फिलिम का नाम था जेहिन, ये मुबी साल 1999 माई थी फिलिम, इसमें रिशी कपूर के साथ रबीना टंटन एहम केदार में थी, एस फिलिम का वज़त दाई कडोर रुपे था, इसने बौक्स ओपिस इंडिया पर एक कडोर रुपे कमाई थी, व पी साल 2000 माई थी फिल्म इसमें हमें नजराय थे रिशी कपूर के साथ जुई चावुला अनिल कपूर एहम किदार में थे इस फिल्म का वजट 200 कडोर रुपे के वजट मनी थी फिल्म इसने बॉक्स ओफिस इंडिया पर 50 कडोर रुपे कमाई थे वहीं पूरे वर्ल्ड में इस मुवी ने 70 कडोर रुपे की शांदार कमाई की थी और फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक फ्लॉप साबित होई थी अगली फिल्म आई थी 2001 में फिल्म का नाम था खटी मीटी यह मुवी 2001 में आई थी यह फिल्म इसमें रिशी कपूर के साथ सुनिल सेटी और इसमें काजल एहम केदार में थी इस फिल्म का कोई भी डाड़ा हमारे पास नहीं है लेकिन यह मुवी बॉक्स ओफिस पर एक फ्लॉप करार दी गई थी अगली फिल्म आई थी 2004 में फिल्म का नाम था हम तुम यह मुवी 2004 माई थी यह फिल्म इसमें रिशी कपूर के साथ सेफ हली खान रानी मुखर जी एहम केदार में थी इस फिल्म का वजड सो कड़ोर रुपे था इसने बॉक्स ओफिस इंडिया पर सो ही कड़ोर रुपे कमाई थी वहीं पूरे वल्ड में इस मुवी ने डेड़ सो कड़ोर रुपे की शामदार कमाई गी थी और यह मुवी एक्शन टीव पैमली फिल्म दी और फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक हिट करार दी गई थी अगली फिल्म आई थी 2006 में फिल्म का नाम था फणा यह मुवी 2006 मा आई थी फिल्म इसमें हमें रिश्री कपूर के साथ आमिर खान काजल भी मुक्के के दार में दी अगर हम बात करें इस फि आई थी वहीं पूरे वर्लिसेस मुवी ने 1500 कडोर रुपे से जादे का कलेक्शन किया था और यह मुवी एक्शन कोमेटी फैमली फिल्म दी और फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक सूपर डूपर हिट करार दी गई थी अगली फिल्म आई थी 2009 में फिल्म का नाम था चिंटू यह मुवी संदो अजार नौ में आई थी यह फिल्म इसमें रिशी कपूर एंप विदार में थे इस फिल्म का जो वज़ड तब तकरीवन 102 कडोर रुपे के वजड मनी थी यह फिल्म इसने बॉक्स ओफिस इंडिया पर 50 कडोर रुपे का कलेक्शन किया था वही दुनिया पर सेस् मुवी ते 45 कडोर रुपे कमाई थी और यह मुवी एक्शन कोमेटीव फैमिली फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ओफिस पर एक डिशाश्टर करार दो अगली फेलिम आई थी संदो हजार नौ में फिल्म का नाम था डिल्ली 6 यह मुवी संदो हजार 9 में आय थी इसमे वज़र जो था वो पता नहीं चल पाया लेकिन इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 40 से 45 कलोर का कलेक्शन किया था वहीं दुनिया वर्सेस मूवी ने 30 कलोर का कलेक्शन किया था और फिल्म बॉक्स ओपिस पर एक फ्लॉप करार दी गई दी अगली फिल्म आई थी संदो अजा 10 में आई थी ये फिल्म इसमें रिशी कपूर एहम के धार में थे इस फिल्म का वज़ट 50 कलोर रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 100 कलोर रुपे कमाई थी वहीं पूरे बढ़ने में इस मूवी ने 1500 कलोर रुपे की शामदार कमाई की थी और ये मूवी एक्श 2011 माई थी ये फिल्म इसमें रिशी कपूर अक्षक कुमार एहम के धार में थे बज़ट इस फिल्म का वज़ट 108 कलोर रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 50 कलोर रुपे कमाई थे और फिल्म बॉक्स ओपिस पर एक फ्लॉप करार दी गई थी अगली फिल्म आई अगली फिल्म का वज़ट 100 कलोर रुपे था इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 500 कलोर रुपे कमाई थे वहीं पूरे वर्ड में इस मुभी ने 200 कलोर रुपे से जादा का कलेक्शन क्या था और ये मुभी एक्षन कोमेटिव फाइमिली फिलिम थी और फिलिम बोख्स ऑपिस पर एक सूपर डूपर हिट करार दी गई थी अगली फिलिम आई थी संदो 2012 में फिलिम का नाम था हाऊस farming 2 ये मुभी संदो 2012 में आई थी फिलिम इसमें रिश्री कपूर, मित्वुन, चक्करवती, अक्षे कुमार और भी एक्टर एहम केदार में थे इस फिलिम का वजट पचास कडोर रुपे के वजट मनी थी यह फिलिम इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर सो कडोर रुपे कमाई थी वहीं पूरे वल्डिसे इस मूबी यह फिलिम का वजट जो है वो पता नहीं जल पाया लेकिन यह मूबी बॉक्स ओपिस पर एक फ्लॉप करार दी गई थी कित अगले फिल्म आई थी संदो हजार अठ्रा में फिल्म का नाम था 102 not-out यह मुभी संदो हजार अड्रा माई थी यह फिल्म इसमें हमें नजर आए थे रेश्यी कपूर अनित्ता वचन एहं किदार में थे इस फिल्म का वुजट 100 कणोर रूपै थah इसने बॉक्स ओपिस इ 2018 में फिल्म का नाम था मुल्क के इस ये मूवी संदू 2018 आई थी ये फिल्म इसमें रिशी कपूर एहम केदार में थे इस फिल्म का वज़ा 1500 कड़ो रुपे के वज़ट मनी थी ये फिल्म इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 100 कड़ो रुपे गमाए थे वही पूरे वर्ल्ड में इस मुवी ने 1500 कड़ो रुपे का कलेक्शन किया था और फिल्म बॉक्स ओपिस पर एक एवरेज करार दी गई अग्ली फिल्म आई थी संदू 2019 में फिल्म का नाम था डबोडी ये मुवी संदू 2019 माई थी विल्म इसमें हमें नजर आये थे रिशी कपूर के साथ इमरान खान भी एहम केदार में थे अगर हम बात करें बजट की तो इस फिल्म का वजट 125 कड़ो रुपे के वजट मनी थी ये फिल्म इसने बॉक्स ओपिस इंडिया पर 70 कड़ो रुपे कमाई थे वहीं पूरे बल्ड में इस मुवी ने 1500 कड़ोर का कलेक्शन किया था और फिल्म बॉक्स ओपेस पर डिशाष्टर सावित होई थी और ये रिशी कपूर के करियर की आकरी फिल्म थी इसके बाद हमें रिशी कपूर किसी भी बड़ी फिल्म में नजर नहीं आये थी तो दोस्तों रिशी कपूर साब की इन सभी बड़ी फिल्मों में से कौन से मुवी आपक जाद पसंदे अपनी राय कमेंट बॉक्स में जबू दें